नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र हंगामेदार, ग्यारह हजार नौ सौ अट्ठासी करोड़ का अनुपूरक बजट पेश। Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र का दूसरा दिन काफी हंगामेदार रहा। सदन की कार्रवाई शुरू होते ही हंगामा शुरू हो गया। पूरा प्रश्नकाल हंगामे और विरोध के बीच ही प्रश्नकाल चला। सुदेश महतो, अमर बाउरी सहित विपक्ष कई विधायकों ने Jharkhand में विधि व्यवस्था को लेकर हेमंत सरकार को घेरा। वहीं सत्ता पक्ष ने मणिपुर घटना को लेकर भाजपा पर निशाना साधा और उससे सवाल किया। मानसून सत्र के दूसरे दिन हंगामे के बीच ही वित्तीय वर्ष 2023-24 का पहला अनुपूरक बजट भी पेश हुआ है। बता दें, प्रश्नकाल में सबसे पहले विधायक प्रदीप यादव ने मणिपुर मुद्दे को उठाया और कहा कि मणिपुर में हिंसा के दौरान पीएम मोदी ने कई बार मन की बात की, लेकिन मणिपुर मामले में चुप्पी साध रही है। इसके बाद सदन में काफ़ी ज़्यादा हंगामा शुरू हो गया। विधायक विपक्ष से जवाब मांग रहे थे। वहीं जवाब में भाजपा विधायकों ने Jharkhand में विधि व्यवस्था को लेकर सवाल किया। उन्होंने कहा है कि आदिवासी की हत्याएं हो रही है, रेप की घटनाएं हो रही है, Jharkhand जल रहा है। उन्होंने कहा कि राज्य में क्राइम बढ़ता जा रहा है। इसी दौरान विपक्ष ने हेमंत सरकार से इस्तीफा की भी मांग की है। कदाचार के आरोप में निष्कासित हुए सत्रह para teacher. Jharkhand academy council की सहायक अध्यापक आकलन परीक्षा 2023 में कदाचार करते सत्रह परीक्षार्थियों को पकड़कर उपायुक्त शशि रंजन ने परीक्षा से निष्कासित कर दिया है। मेदिनीनगर के योध सिंह नामधारी महिला कॉलेज सेंटर से आठ, एलिट बीएड कॉलेज परीक्षा केंद्र से आठ और एलिट पब्लिक बीएड कॉलेज परीक्षा केंद्र से एक परीक्षार्थी को निष्कासित किया गया। महिला कॉलेज की प्राचार्य डॉक्टर मोहिनी गुप्ता ने बताया है कि दिन के करीब साढ़े ग्यारह बजे उपायुक्त कॉलेज परिसर पहुंचे थे। पलामू जिले के सात परीक्षा केंद्र पर रविवार को परीक्षा हुई। वर्ग एक से पाँच वर्ग और वर्ग छः से आठ वर्ग में कुल चौंतीस सौ सत्तर परीक्षार्थियों को परीक्षा लिखना था। इसमें तैंतीस सौ अंठानवे परीक्षार्थी शामिल हुए। वहीं बहत्तर परीक्षार्थी अनुपस्थित रहे। वर्ग एक से पाँच में कुल इकतीस सौ तैंतीस परीक्षार्थियों में तीन हजार उनहत्तर उपस्थित, जबकि चौंसठ अनुपस्थित रहे। वहीं सोलह परीक्षार्थियों को कदाचार के आरोप में निष्कासित किया गया है। राष्ट्रीय ध्वज के अपमान पर भड़के बाबूलाल मरांडी। Jharkhand के पलामू और Ranchi में मुहर्रम जुलूस के दौरान राष्ट्र ध्वज के साथ छेड़छाड़ करने का मामला सामने आया है। वहीं इस घटना के बाद से राज्य में सियासत बढ़ गई है। वहीं अब इस मामले पर बाबूलाल मरांडी का बयान सामने आया है। दरअसल बाबूलाल मरांडी ने सीएम हेमंत सोरेन पर हमला बोलते हुए कहा कि राज्य में सीएम सोरेन और कांग्रेस की तुष्टीकरण की नीति ने Jharkhand को बारूद के ढेर पर बैठा दिया है। दरअसल बाबूलाल मरांडी ने ट्वीट कर कहा, पलामू के चैनपुर के अलावा Ranchi में भी मुहर्रम के दिन जिस प्रकार से राष्ट्र ध्वज का अपमान किया गया वो अकल्पनीय है। Jharkhand में अलगाववादी और जिहादी ताकतें पैर पसार रही है। आने वाले वक्त में Jharkhand के हालात बंगाल से भी ज़्यादा भयावह होने वाली है। अलगाववादी ताकतें Jharkhand से आदिवासियों का अस्तित्व, संस्कृति और पहचान समाप्त कर देगी।
बंधु तिर्की बोले, सूखे की चपेट में फिर Jharkhand. Jharkhand के पूर्व मंत्री व कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा है कि Jharkhand के 24 लाख से अधिक किसानों को पिछले वर्ष घोषित सूखा राहत की राशि अब तक नहीं मिली और यह गंभीर चिंता की बात है, जबकि इस वर्ष फिर से कम वर्षा के कारण Jharkhand का अधिकांश हिस्सा सूखे की चपेट में है और अपने भविष्य के प्रति किसान बहुत अधिक व्याकुल एवं आशंकित हैं। श्री तिर्की ने कहा है कि यदि केंद्र से अभी तक सूखा राहत के नाम पर कोई सहायता राशि नहीं मिली है तो किसानों को विकट स्थिति से निकालने का कोई रास्ता राज्य सरकार को ही निकालना चाहिए, क्योंकि यह उनकी नैतिक ज़िम्मेदारी है। कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा है कि Jharkhand के कुल तैंतीस लाख बासठ हज़ार आठ सौ तेईस किसानों ने पिछले वर्ष सरकार की घोषणा के बाद सूखा राहत के लिए आवेदन किया था, जिनमें से लगभग 10 लाख किसानों को ही राज्य सरकार ने साढ़े तीन हज़ार रुपए की सहायता राशि दी थी और बाकी किसान मदद की आस लगाए बैठे हैं। नियोजन नीति पर गरमाई Jharkhand की सियासत। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र जारी है। सोमवार को सदन के बाहर और भीतर नियोजन नीति का मुद्दा गुजा। सत्र की शुरुआत से पहले जहां बीजेपी विधायकों ने तख्तियां लेकर नियोजन नीति के मसले पर नारेबाजी की, वहीं सदन के भीतर भी दोनों पक्षों के विधायक वेल में आ गए। इसकी वजह से सदन की कार्रवाई स्थगित करनी पड़ी। बीजेपी विधायकों ने मांग की है कि झारखंडी युवाओं के लिए स्थानीयता आधारित नियोजन नीति बननी चाहिए। साथ ही नियोजन नीति स्पष्ट करने की भी मांग की है। वहीं सत्ता पक्ष ने कहा है कि सोच समझकर झारखंडी युवाओं के हित में ही नियोजन नीति तैयार की गई है। बीजेपी इस विषय पर युवाओं को बरगलाने का प्रयास कर रही है। विपक्ष के बड़े नेताओं ने भी इस पर टिप्पणी की है। Jharkhand के शिक्षकों का ट्रांसफर लिस्ट तैयार। Jharkhand में प्राथमिक व मध्य विद्यालय के शिक्षकों के स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके लिए जिलावार विद्यालयों में छात्र अनुपात में सरप्लस शिक्षकों का लिस्ट तैयार कर लिया गया है। शिक्षक स्थानांतरण के लिए बनाए गए पोर्टल पर इसे जारी भी कर दिया गया है। राज्य के विभिन्न शिक्षक संगठनों ने इस पर विरोध जताया है। शिक्षकों का कहना है कि इसमें काफ़ी गड़बड़ी है। कक्षा एक से पाँच व छः से आठ के लिए शिक्षकों की गणना में विसंगति है। जिन विद्यालयों में पिछले वर्ष सहायक आचार्य का पद सृजित किया गया है, उन पदों को भी सरप्लस बताया जा रहा है। वहीं इन पदों पर पूर्व से कार्यरत शिक्षकों के स्थानांतरण की बात कही जा रही है, जबकि सहायक आचार्य का वेतन कम है। इसे लेकर रविवार को Jharkhand प्रदेश संयुक्त शिक्षक मोर्चा की बैठक हुई। बैठक में जारी लिस्ट में सुधार की मांग की गई है। Cm Hemant के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाला यूट्यूबर गिरफ्तार। Jharkhand के मुख्यमंत्री, स्पीकर और मंत्री के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाला यूट्यूबर Ranchi पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। पुलिस ने भौकाल यूट्यूब चैनल के रिपोर्टर मिक्कू खान को गढ़वा से गिरफ्तार किया है। इसकी पुष्टि सोमवार को गढ़वा एसपी अंजनी कुमार झा ने की है। बता दें, जेएमएम के केंद्रीय प्रवक्ता मनोज पांडे ने उनतीस जुलाई को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, स्पीकर रविंद्रनाथ महतो और मंत्री मिथिलेश ठाकुर के बारे में सोशल मीडिया पर अमर्यादित और आपत्तिजनक तथ्यों को प्रचारित करने के संबंध में अरगोड़ा थाना में शिकायत दर्ज कराई थी।
वहीं Ranchi पुलिस ने मिकू खान को इस शिकायत के आधार पर गिरफ्तार किया है। मिकू खान पर आपत्तिजनक, अनर्गल एवं अमर्यादित भाषा का प्रयोग करते हुए एक वीडियो अपलोड करने का आरोप है। सूखे को लेकर बाबूलाल मरांडी ने की राहत पैकेज की मांग। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र जारी है। सोमवार को बीजेपी विधायक सह पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि पूरे Jharkhand सूखे की मार झेल रहा है। किसानों ने खेत तैयार कर जो बिचड़े लगाए थे वो भी सूख रहे हैं। पर्याप्त बारिश होने की आसार नहीं आ रहे। बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री और कृषि मंत्री से अपील किया है कि किसानों के लिए राहत पैकेज का ऐलान किया जाए। गौरतलब है कि Jharkhand में लगातार दूसरे वर्ष मानसून की बेरुखी ने सूखे की आशंका गहरा गई है। अधिकांश जिलों में खेतों में धान के बिचड़े सूख गए हैं। बारिश नहीं होने से किसान रोपनी नहीं कर पा रहे हैं। 9 अगस्त को मजदूर कर्मचारियों का धनबाद में महापड़ाव। केंद्र सरकार की मजदूर विरोधी नीतियों के खिलाफ केंद्रीय श्रम संगठन एक बार फिर से एकजुट होने लगा है। सरकार की नीतियों के खिलाफ आंदोलन करने की जरूरत है। सीटू कार्यालय जगजीवन नगर धनबाद में मजदूर कर्मचारियों का ट्रेड यूनियन का संयुक्त मोर्चा की बैठक में सभी ट्रेड यूनियन के नेताओं ने एक सुर में कहा। मजदूर और कर्मचारी के नेताओं ने आगे कहा कि केंद्र में भाजपा नीति दो इंजन की सरकार, हिंदुत्व कॉरपोरेट घरानों के साथ गठजोड़ कर देश में मजदूर किसानों और आम जनता के ऊपर जन विरोधी नीति थोप रही है। कोयला सहित देश के तमाम सार्वजनिक उद्योगों को कॉरपोरेट घरानों के हाथ बेच रही है। Jharkhand के 1.72 करोड़ लोगों ने नहीं जोड़ा आधार में मोबाइल नंबर। आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं होने से सरकारी योजनाओं सहित निजी सुविधाओं का लाभ मिलने में परेशानी हो सकती है। ऐसे में आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होना बहुत जरूरी है। वहीं Jharkhand में आधार मोबाइल नंबर लिंक की स्थिति काफ़ी खराब है। राज्य में लगभग 48% लोगों के ही आधार कार्ड से मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है। बता दें, Jharkhand में लगभग 3.58 करोड़ लोगों के पास आधार कार्ड है। इनमें लगभग 1.72 करोड़ लोगों का ही मोबाइल नंबर आधार से लिंक है। Jharkhand में 1.86 करोड़ लोगों यानी बावन प्रतिशत ने आधार से मोबाइल नंबर को नहीं जोड़ा है, जबकि आधार में मोबाइल नंबर लिंक होने से कई प्रकार की सहूलियतें होगी। Ranchi के होटवार जेल में डीसी एसएसपी के नेतृत्व में छापेमारी। राजधानी में संगठित आपराधिक गिरोह पर लगाम लगाने के लिए पुलिस की कार्रवाई लगातार जारी है। इसी क्रम में उपायुक्त राहुल सिन्हा और एसएसपी किशोर कौशल के नेतृत्व में सोमवार को अहले सुबह करीब चार बजे बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में छापेमारी की गई। जेल में छापेमारी की सूचना से कैदियों के बीच हड़कंप मच गया। तीन घंटे तक पुलिस ने जेल में बंद एक एक कैदियों के बैरक की गहन तलाशी ली। इस दौरान पुलिस को कुछ भी आपत्तिजनक सामान हाथ नहीं लगी है।
Jharkhand शिक्षक नियुक्ति में 80 प्रतिशत सीटों पर स्थानीय की ही बहाली। राज्य में वर्तमान में सरकारी नियुक्ति में 60 फीसदी आरक्षण का प्रावधान है, 40 फीसदी सीट अनारक्षित है। राज्य में प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में शिक्षक नियुक्ति में 80 फीसदी सीट Jharkhand के स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित है। बता दें, राज्य के छह जिलों में अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए 40 फीसदी से अधिक सीट आरक्षित है। वहीं चार जिले में अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए 20 फीसदी से अधिक आरक्षण है। वहीं राज्य में प्राथमिक शिक्षकों का कैडर जिला स्तरीय है। इसके अलावा इसमें 50 फीसदी सीट स्कूल में पूर्व से कार्यरत पारा शिक्षकों के लिए आरक्षण है। वर्तमान में छब्बीस हजार एक शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई है। धन्यवाद।